नमस्कार दोस्तों मैं हूँ अजय चोद्रियाज आपके सामने फिर से एक नए वीडियो के साथ और देखे आज के वीडियो में मैं आपको आर्पेसी के फर्ष्ट ग्रेड की जो संभावित वेकेंसी है कि किस सब्जेक्ट की कितनी वेकेंसी है मैं उनके बारे में बताने वाला हूँ आपको जो की सूचना हमें मिली है देखे इसके अलावा ये सिर्फ एक संभावी सिटे हैं जब आर्पेसी फोम बरवाएगी क्योंकि अभी इसकी वेकेंसी आने में दो महिने का समय है अभी आपका सेकंड ग्रेड का एक्जाम गवाई है और तो इतनी जल्दी नहीं है कि रातों राती 5-7 दिन के अंदर समय है तब तक आप अपना जो फर्स्ट पेपर है उसको त्यार केजिए सेकंड पेपर है उसकी बुक्स वगएरा जो है इनकी है वो नेक्स्ट वीडियो में मैं जैसे जैसे देरे देरे पोस्ट करूंगा आपको इनके बुक्स के बारे में भी बताऊंगा और विश्वास जरूर बताऊंगा कि बुक्स आप कौन सी पढ़ें कैसे आपको पढ़ना है लेकिन थोड़ा सयम रखिए और ये समभावी सीटें हैं हो सकता है और किसी फॉर्म बरवाए उस समय इन सीटों को बढ़ा दे कुछ सब्जेक्ट जिनकी सीट नहीं है उनकी सीट भी दे दे वो तो आई हम बात करते हैं इनकी समभावी सीटों के बारे में देखे भुगोल जो हिंदी विश्य है उसकी अभी तक की जो समभावी सीटें है वो है 1143 भुगोल की है 1488 इनकी सीटें अच्छे खासी है जैसे हिस्ट्री होगा और इंगलीस है, हिंदी है, जियोग्राफी है, इन सभी सबजेक्ट की अच्छी सीटें हैं, राजस्तानी की दो सीट है, सोसलोजी समाज सास्तर की 122 सीट है, चितरकला की 204 सीट है, अंग्रेजी की 932 है, संस्कृत की 528 सीट है, हिस्ट्री की 1186 सीट है, बोतिक विज्यान की 602 सीट है, गनित की 3080 सीट है, हॉम साइंस की 17 चेतर है, रसायन विज्ञान 735 सीट, जीव विज्ञान की 498 सीट है, वानी जे की 100 सित्यासी सीट है, अर्थ सास्तर की जो है, वो 60 सीट है, सिंधी भासा की एक सीट है, पॉलिटिकल साइंस की 892 सीट है, इनके बढ़ने की संभावनाई है, हजार से उपर जाएगी यह सीट है और उर्दू की 24 हैं, आप देखिए इन में जैसे मालेजी साइकोलोजी है, फिलोसोफी है, इनकी सीटे नहीं आईए, तो इनकी सीटे सरकार के द्वारा जो डिपार्टमेंट है, उसके द्वारा सीटे बढ़ाई जाएगी, संभावनाई पूरी-पूरी है, कि सीटे आपके सामने है, और इसके साथ ही अगर आपने चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है, तो जरूर करें, और लगातार जुड़े रही है, क्योंकि आपके सामने फर्स्ट ग्रेड है, ऐसा ही है, रेट है, इन से सम्मंदित, बहुत सा मैटर, बहुत सा आपको जो एक सिस्टम से होती है, और उसी के अकोर्डिंग हम चलें, तो इसी परकार जुड़े रही हैगा, और अभी आपका सेकेंड ग्रेड का एक्जाम वाई है, तो उसके लिए जो कटोफ है, वो RPC की आने दीजिए, संभावित कटोफ है, जो मैंने आपको बता दी है, हो सकता है, उ जा तो कम बताएंगे या इतनी हाई बतादेंगे कि आपकी सोस से ही बार है, तो इसलिए गबराने के आउशकता नहीं है, अराम से शांती से बैठ लिए, और कटोफ बहुत जल्दी आपके सामने आजाएगी, आपके सामने बहुत सी वेकेंसी आने वाली है, रीट है, फर् भुशकार, धन्यवाद, जय हिन, जय बारत